शीर्ष दस सक्रिय ज्वालामुखी। ज्वालामुखी हमेशा से पृथ्वी पर सबसे आकर्षक और भयानक प्राकृतिक घटनाओं में से एक रहे हैं। उनके विस्फोट से दुनिया भर में बड़े पैमाने पर विनाश और लाखों मौतें हो सकती हैं। लेकिन दूसरी तरफ ज्वालामुखी का निर्माण और उसका विस्फोट लुभावने परिदृश्य बना सकता है और पृथ्वी की आंतरिक कार्यप्रणाली के बारे में गहरी जानकारी प्रदान कर सकता है। एक Mount Fuji. Mount Fuji Japan का सबसे ऊंचा पर्वत और सबसे प्रसिद्ध ज्वालामुखियों में से एक है। ये आखिरी बार 1707 में फूटा था, लेकिन इसे अभी भी सक्रिय माना जाता है। Mount Fiji के बारे में अनोखी चीजों में से एक इसका लगभग पूर्ण सममित शंकु आकार है। यह हमेशा से Japan का सांस्कृतिक प्रतीक रहा है और हर साल लाखों पर्यटकों को आकर्षित करता है। दो Kilauea ज्वालामुखी। हवाई में Kilauea ज्वालामुखी संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। ये एक हजार नौ सौ तिरासी से लगातार फूट रहा है और इसके लावा प्रवाह ने अनगिनत घरों और मीलों लंबी सड़कों को नष्ट कर दिया है। लावा विस्फोट की अविश्वसनीय शक्ति बनाती है। Kilauea दुनिया के सबसे खतरनाक ज्वालामुखियों में से एक है। तीन Mount Etna. Mount Etna Italy के सबसे प्रसिद्ध ज्वालामुखियों में से एक है और 2000 से अधिक वर्षों से सक्रिय है। ये अपने विस्फोटक विस्फोटों के लिए जाना जाता है, जिससे 700 मीटर तक ऊंचे राख के गुबार और लावा के फव्वारे निकल सकते हैं। एटना का लावा 400 वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैल गया है, जिससे यह यूरोप का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी बन गया है। चार स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी। स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी इटली में इसी नाम के एक द्वीप पर स्थित है। ये अपनी लगभग निरंतर ज्वालामुखीय गतिविधि के लिए जाना जाता है और दशकों से इसमें हर घंटे कई बार विस्फोट होता रहा है। ये निरंतर गतिविधि स्ट्रोम्बोली को उन लोगों के लिए एक अद्वितीय गंतव्य बनाती है जो सक्रिय ज्वालामुखी की तीव्र शक्ति को देखना चाहते हैं। पांच न्यारागोंगो ज्वालामुखी। कांगो में न्यारागोंगो ज्वालामुखी अपने घातक विस्फोटों के लिए जाना जाता है, जो भारी मात्रा में लावा छोड़ सकता है। 2002 में इसका सबसे हालिया विस्फोट महीनों तक चला और कई सौ लोगों की मौत हो गई। छह पकाया ज्वालामुखी। ग्वाटेमाला में पकाया ज्वालामुखी की गतिविधि का एक लंबा इतिहास है, जो प्राचीन माया सभ्यता से जुड़ा है। ये एक हजार नौ सौ इकसठ से लगातार फूट रहा है और इसके विस्फोट अक्सर विस्फोटक और खतरनाक होते हैं। पकाया की आबादी वाले क्षेत्रों से निकटता इसे मानव बस्तियों के लिए एक संभावित खतरा बनाती है। सात Mount Erebus. Mount Erebus Antarctica में स्थित एक सक्रिय ज्वालामुखी है और यह दुनिया का सबसे दक्षिणी सक्रिय ज्वालामुखी है। इसकी अनूठी विशेषता यह है कि इसमें लगातार सक्रिय लावा झील है, जो इसे वैज्ञानिकों के लिए अध्ययन का एक उत्कृष्ट विषय बनाती है। एरेबस का कठोर वातावरण इसे अध्ययन के लिए सबसे चुनौतीपूर्ण ज्वालामुखियों में से एक बनाता है। आठ माउंट यासिर। माउंट यासिर एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो वानुतु के तन्ना द्वीप पर स्थित है। ये 800 से अधिक वर्षों से फूट रहा है और इसकी गतिविधि ज्यादातर स्ट्रोम्बोलियन है, जिसका अर्थ है कि यह नियमित रूप से थोड़ी मात्रा में लावा, राख और गैस का विस्फोट करता है। यासिर की अनूठी विशेषता यह है कि आगंतुक बहुत करीब से सक्रिय ज्वालामुखी को सुरक्षित रूप से देख सकते हैं।
नौ माउंट सेन। माउंट सेन अमेरिका के वाशिंगटन राज्य में स्थित हेलेंस में 1980 में प्रसिद्ध विस्फोट हुआ, जिससे क्षेत्र में बड़े पैमाने पर विनाश हुआ। इसे अब एक सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है और इसमें विस्फोटक विस्फोटों का इतिहास है। माउंट सेंट हेलेंस एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल बन गया है और वैज्ञानिक इसे ज्वालामुखी गतिविधि का अध्ययन करने के लिए एक शोध अवसर के रूप में उपयोग कर रहे हैं।